हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
अशोक सराफ सिनेमा के ऐसे मंझे हुए कलाकार जो हर किरदार में ढल जाते हैं। अभिनेता अशोक सराफ ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से लेकर छोटे पर्दे और क्षेत्रीय भाषाओं में भी काम किया है। फिल्म करण अर्जुन में मुंशी के किरदार में ठाकुर तो गियो और हवलदार पांडु जैसे किरदारों में जान फूंक देने वाले अशोक सराफ वाले जन्मदिन 4 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। तो चलिए जानते हैं उनकी जिंदगी से जुड़ी दिलचस्प बातें। 18 साल छोटी लड़की से की शादी। अशोक सराफ ने निवेदिता जोशी संग शादी की है। दोनों ने 1990 में शादी की थी, लेकिन दोनों की जोड़ी के बारे में ये कम ही लोग जानते कि उनकी और निवेदिता की उम्र में काफी ज्यादा अंतर है। निवेदिता अशोक से 18 साल छोटी हैं। फिलहाल दोनों आज भी एक सफल शादीशुदा जिंदगी जी रहे हैं और दोनों का एक बेटा भी है। कहा जाता है marathi का सम्राट। अभिनेता अशोक सराफ ने बॉलीवुड में तो अपनी अलग पहचान बनाई ही है, साथ ही उन्होंने marathi फिल्मों और कई marathi सीरियल्स में भी काम किया है। बताया जाता है कि अशोक को marathi फिल्म जगत में सम्राट अशोक भी कहा जाता है। फिल्मों में आने से पहले करते थे ये काम। अभिनेता अशोक सराफ शुरू से ही बॉलीवुड इंडस्ट्री में पहचान बनाना चाहते थे, लेकिन उनके पिता चाहते थे कि अशोक पढ़ने लिखने के बाद एक अच्छी नौकरी करे। अशोक अपने पिता की उम्मीदों को भी नहीं तोड़ना चाहते थे, इसलिए उन्होंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नौकरी कर ली, लेकिन साथ ही वो थिएटर से भी जुड़े रहे और नाटकों में हिस्सा लेते रहे। जब कंबल से छुपाना पड़ा मुंह। अपनी कॉमेडी से सबको हंसाने वाले अशोक सराफ हमेशा से ही अभिनय को अपनाना चाहते थे और उन्होंने इसमें सफलता भी पाई। अशोक के बारे में एक किस्सा है कि जब वह अपनी पहली फिल्म की शूटिंग के लिए कोल्हापुर जा रहे थे तो इस दौरान पुलिसकर्मियों ने उन्हें पहचान लिया। हालांकि उन्होंने ये कहते हुए अभिनेता का मजाक बनाया कि उनका जीवन अभिनेता से बेहतर है। इसके बाद अशोक सराफ ने कंबल के नीचे अपना चेहरा छुपा लिया था। अशोक सराफ ने हिंदी सिनेमा में शानदार काम किया है। खास तौर पर उनमें लोगों को गुदगुदाने की कला बखबुआई कूट कूट कर भरी हुई है। अशोक ज्यादातर फिल्मों में कॉमेडी करते हुए दिखाई दिए हैं। भले ही अशोक को फिल्मों में हमेशा साइड रोल दिए गए हों, लेकिन उन्होंने इन छोटी भूमिकाओं में भी हर किरदार को यादगार बना दिया। इसके लिए उन्हें कई अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। बने रहे हमारे चैनल पर और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए। अगली वीडियो के आने तक मैं लेता हूं आपसे अलविदा। बस वो लाल वाला सब्सक्राइब बटन जरूर दबाना।